Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको कवरेज देखने को मिलेगी इंदौर इच्छापुर हाईवे, जिसका फोर लेन हाईवे के रूप में निर्माण किया जा रहा है। इस हाईवे का जो छोटा सा हिस्सा है हमारे देशगांव से लेके धनगांव तक का, उसके बीच कितनी के सड़क का निर्माण हुआ है उसकी एक थोड़ी सी झलक आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं हम लोग देशगांव से धनगांव की ओर जा रहे हैं और यहाँ पर दोनों लेन आपको प्रिपेयर दिख रहे हैं। दोस्तों, धनगांव से देशगांव के मध्य आपको कहीं पर दोनों लेन चालू दिखेंगे, जिससे कि दोनों लेन पर आपको गाड़ियों का आवागमन दिखेगा। कहीं कहीं पर सिंगल लेन चालू है और कहीं कहीं पर जहाँ सिंगल लेन चालू है वहाँ पर जो दूसरा वाला लेन है उस पर कहीं कहीं कंस्ट्रक्शन वर्क है, जिस कारण सिर्फ एक ही लेन को चालू किया गया है। दोस्तों, अभी आपको दिख रहा होगा कि उल्टे हाथ पर अभी पहले रोड बनी हुई थी और अभी ये देखिए थोड़ा अंडर कंस्ट्रक्शन वर्क है। दोस्तों, इस पूरे प्रोजेक्ट को पांच चरणों में कंप्लीट किया जा रहा है। जब सबसे स्टार्टिंग में इस प्रोजेक्ट पर काम चालू हुआ था, वहाँ वो काम चालू हुआ था हमारे धनगांव से लेके बोरगांव के मध्य। तो ये जो हिस्सा है ये वही उसी के बीच का हिस्सा है। तो सबसे ज़्यादा काम की गति जो आपको दिखेगी और सबसे ज़्यादा कंप्लीट वर्क दिखेगा वो इसी एरिया में आपको दिखेगा, हमारे धनगांव से लेके बोरगांव के मध्य। दोस्तों, ये जो चरण है इस पूरे प्रोजेक्ट का धनगांव से बोरगांव के मध्य, लगभग लगभग इसके बीच में जितने भी पड़ने वाले गाँव और छोटे शहर हैं उन सभी पर बाईपास बनाया जा रहा है और मैक्सिमम पर बाईपास के साथ साथ जो फ्लाईओवर रहता है वो बनाया जा रहा है। दोस्तों, जिसमें कि दोड़वा में बाईपास का निर्माण पूरा कर लिया गया है, फ्लाईओवर वाले बाईपास का, और गाड़ियों का जो आवाजाही है वो उसी रोड से हो रही है। जो भी बसें और लोकल ट्रांसपोर्ट है वो दोड़वा गांव को बाईपास करते हुए ही निकल रहे हैं। दोस्तों, ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ये एक तरीके से इनकी रेस थी, एक हमारे रोड प्रोजेक्ट की और रेल प्रोजेक्ट की। तो ये जो रोड प्रोजेक्ट है अभी तो ये बाजी मारते हुए दिखाई दे रहा है। दोनों ही लेट चल रहे हैं अपने टाइम लिमिट से, किंतु जो पूरा होएगा वो पहले यही प्रोजेक्ट होगा रोड वाला, जिससे हम आसानी से इंदौर से जुड़ सकेंगे। हमारे जो निमाड़ के दोनों मेन ज़िले हैं, खंडवा और बुरहानपुर। दोस्तों, बात करें रेल और रोड की, तो खंडवा जो था वो पहले छोटी लाइन से रेल द्वारा भी कनेक्टेड था, किंतु बुरहानपुर की जो भी कनेक्टिविटी डिपेंड थी इंदौर से, वो पूरी तरीके से वो रोड पर ही डिपेंड थी। तो बुरहानपुर वासियों के लिए तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट में पड़ने वाले गांव छेगांव माखन, भोजाखेड़ी, देशगांव और हमारा दोड़वा, धनगांव और भानबरूड़, ये सभी जितने भी गांव हैं इन सभी गांवों में फ्लाईओवर का निर्माण किया जा रहा है। और जैसे जैसे इन फ्लाईओवरों का निर्माण कंप्लीट कर लिया जाएगा वैसे ही वाहनों का आवागमन इस फ्लाईओवर से स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें कि दोड़वा का एक एग्जाम्पल है जिसे जहाँ से वाहनों का आगमन शुरू हो चुका है।
दोस्तों, खंडवा यात्रियों के लिए छेगांव माखन से लेकर धनगांव तक अच्छी रोड बन गई है, तो जिससे कि यात्रियों का समय भी बच जाता है और कवर भी हो जाता है। अगर वो पर्सनल वाहन से जा रहे हैं तो भी कवर हो जाता है, और जो बसें भी हैं वो इस पूरे क्षेत्र में धनगांव से लेके खंडवा तक जो अच्छी रोड है उसमें अपना टाइम भी कवर कर लेती है। जो लॉस्ट टाइम रहता है वो आसान आसानी से ये गाड़ियाँ कवर कर लेती हैं। दोस्तों, आने वाले वीडियो में इस प्रोजेक्ट के और अलग-अलग लोकेशन से आपके लिए वीडियो लाएंगे हम, जिससे कि आपको और आइडिया हो, एक नॉलेज हो कि कहाँ पर कितना काम हो चुका है, किस क्षेत्र में कितना क्या काम चल रहा है, और इसके अलग-अलग जो पांचों चरण हैं उसको कवर करने की हम पूरी कोशिश करेंगे। तो यह था आज का वीडियो दोस्तों। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक करिए एवं अपने साथियों के साथ शेयर करिए।